हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, अगर फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आज बोला था दोपहर में कि मैं रात नौ बजे तक एक ऐसा प्रूफ लाऊंगा कि मतलब इससे बड़ा कोई सबूत हो ही नहीं सकता है कि एग्ज़ाम 28 दिसंबर से नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, थोड़ा लेट ज़रूर हुआ है, लेकिन प्रूफ आपके सामने आ गया है, मतलब इस वीडियो में आने वाला है। और लेट मैं जानबूझ के किया हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि कुछ लोग जो निगेटिव कमेंट कर रहा कर रहे हैं, मैं देखना चाहता हूँ वो किस हद तक गिर सकते हैं। ऐसे लोग क्या है कि पढ़े लिखे व्यक्ति, समझदार व्यक्ति नहीं हो सकते हैं। सिंपल सी बात यह है, अगर आपको मेरे बातों पे विश्वास नहीं है, मेरी बात पसंद नहीं आ रही है, तो आप मेरा चैनल अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा सब्सक्राइब किए हैं तो। और अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वैसे ही मेरा वीडियो आप तक पहुंच जाता है तो आप मत देखिए, उसको इग्नोर कर दीजिए, बट निगेटिव कमेंट ना करिए, क्योंकि मैं जो अभी सबूत देने वाला हूँ इस पर भी आप लोग को बहुत बुरा लगने वाला है, बहुत बड़ी मिर्ची लगने वाली है, ठीक है। क्योंकि आप लोग क्या है, भेड़ चाल के मतलब क्या कहें, भेड़ चाल में चलने वाले लोग हैं कि आप लोग को प्रूफ से मतलब नहीं होता है। आप लोग ये कहते हैं वो बड़ा यूट्यूबर ये बोल रहा है, वो ये बोल रहा है, तो तुम क्यों नहीं बोल रहे हो। तो भाई मैं क्यों बोलूँ? जिन बड़े यूट्यूबर्स का आप एग्जाम्पल दे रहे हैं, आप उनका वीडियो प्ले करते हैं, कभी देखते हैं उनका माइंड गेम, उसमें क्या लिखा रहता है और क्या ऊपर वो बोलते हैं, थंबनेल में क्या लिखे रहते हैं। थंबनेल में लिखते हैं official update, official news, official notice. और ये किस यूट्यूबर के लिए कह रहा हूँ मैं, किसी एक के लिए नाम नहीं कह रहा हूँ। वैसे आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि ऐसा कौन कौन यूट्यूबर करता है कि ऊपर थंबनेल में लिखता है ऑफिशियल अपडेट, ऑफिशियल न्यूज़, और जब वीडियो प्ले करते हैं तो ऑफिशियल नाम की कोई चीज़ नहीं रहती है। आप थंबनेल में देखेंगे किसी न किसी नोटिस का छोटा फोटो लगाए रहते हैं लोग, और जब वीडियो ओपन करते हैं तो उसके अंदर कुछ नहीं रहता है। अपनी मनगढ़ंत कहानियाँ सुनाते हैं जो आप लोग को अच्छा लगता है, ठीक है। तो मैं मनगढ़ंत कहानी नहीं सुनाना चाहता हूँ, और ना ही मैं कभी कहता हूँ कि ऑफिशियल अपडेट है। मैं जो बताता हूँ कि अपने सोर्स से बताता हूँ हाँ ये चीज़ हुआ है। ऑफिशियल अपडेट जो रहता है तभी मैं बोलता हूँ ऑफिशियल अपडेट है। लेकिन कुछ लोग क्या कहते हैं कि थंबनेल लिख देंगे ऑफिशियल अपडेट आ गया, ऑफिशियल न्यूज़ आ गया, और आप लोग थंबनेल देख के क्या होता है, एक्साइटेड हो जाते हैं, क्लिक कर देते हैं, और फिर देखते हैं अंदर कुछ नहीं मिलता है। फिर भी आप लोग को समझ नहीं आता कि मेरे साथ क्या हुआ है, कितना बड़ा धोखा हुआ है। आप लोग को वही विश्वास होता है कि वो सही बोल रहा है, ऑफिशियल ऐसा न्यूज़ आया है। अभी ऐसा कई कई न्यूज़ आज मैं देखा हूँ कई चैनल पे, जिसको लेकर के आप लोग मेरे पे कमेंट कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली बात है, आप लोग कंपेरिजन करना छोड़ दीजिए किसी का। लाइफ में किसी यूट्यूब पर मैं बात करूँ, पूरे लाइफ में कभी भी किसी का किसी कंपेरिजन नहीं करना चाहिए। अगर आप अपना दूसरे से कंपेरिजन करेंगे तो हमेशा क्या होगा, आपके मन में निगेटिविटी भरी रहेगी और कभी आप लाइफ में आगे नहीं बढ़ पाएंगे, ठीक है। क्योंकि सबका कुछ ना कुछ क्वालिटी होता है, कुछ ना कुछ डीमेरिट्स होते हैं। तो आप कभी भी किसी का किसी से कंपेरिजन ना करें, सबके अंदर अलग अलग काबिलियत होती है। और कुछ लोग पता नहीं किसी से, मतलब दूसरे यूट्यूबर्स मेरे कंपैरिजन कर रहे हैं, तुम उसके चमचे हो, चेले हो, फॉलोअर हो, पता नहीं क्या क्या हो। मैं तो उनका नाम तक नहीं जानता हूँ और मैं किसी का नाम ले भी नहीं सकता हूँ, ठीक है। पता नहीं किससे लोग जोड़ रहे हैं कि वो भी ऐसा ही बोल रहा है, तो हो सकता है उनके भी दिमाग में ऐसी बातें चल रही जो मेरे दिमाग में बातें चल रही हों, उनको भी वो सबूत दिख रहे हैं जो मुझे दिख रही हैं, ठीक है। बाकी लोग को नहीं दिख रही हैं, और कुछ लोगों को तो जानबूझ के नहीं दिख रही हैं, क्योंकि कुछ लोगों को क्या है, अपना कोर्स बेचना है। मैं शुरू से चिल्ला रहा हूँ, जिन जिन को कोर्स बेचना है वो छोटा सा न्यूज़ पाते हैं कि ये एग्ज़ाम इस दिन होने वाला है, वो तुरंत बोलते हैं हाँ एग्ज़ाम अब होके ही रहेगा, तुम मेरा कोर्स खरीद लो, मैं इतने कम में बेच रहा हूँ, इतने ऑफर में बेच रहा हूँ। तो फ्रेंड, मैं तो कोर्स बेचता नहीं हूँ, आप लोग को मालूम होगा, तो मैं क्यों ऐसा अफवाह फैलाऊँ।
ठीक है, तो मैं उनसे ये कहूँगा जो फालतू लोग गाली देते हैं, निगेटिव कमेंट करते हैं, वो लोग मेरे चैनल से दूर ही रहे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि इससे क्या है कि आप ही की पहचान हो रही है कि आप अच्छे व्यक्ति नहीं हैं, आपको वीडियो नहीं पसंद आ रहा तो आप क्यों ओपन कर रहे हैं, वीडियो क्यों प्ले कर रहे हैं। मैं ज़बरदस्ती आपको मजबूर तो कर नहीं रहा हूँ। और अगर आप गलती से सब्सक्राइब कर अनसब्सक्राइब कर दीजिए, अनसब्सक्राइब करने में आपको कोई पैसा लगेगा नहीं और ना ही सब्सक्राइब करने में कोई पैसा लगा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर पसंद नहीं आता है तो ना पसंद है कोई दिक्कत नहीं है मुझे, लेकिन मैं जो भी बात कहूँगा लॉजिक के साथ कहूँगा, प्रूफ के साथ कहूँगा, जो लगेगा हाँ मैं सही कह रहा हूँ। जिनके पास अपना खुद का दिमाग होगा और जो भेड़ चाल के शिकार नहीं होंगे वो समझेंगे कि मैं कभी भी झूठ नहीं बोला हूँ, जो बोला हूँ सही बोला हूँ, बिल्कुल लॉजिक के साथ बोला हूँ। ठीक है, कुछ लोग क्या कह रहे हैं, तुम कह रहे थे एनटीपीसी एग्जाम नहीं होगा, लेकिन मिनिस्ट्रियल का नोटिस आ गया, मिनिस्ट्रियल का एडमिट कार्ड आ गया। तो फ्रेंड्स कोई भी बंदा बता दे कि मैं ये बोला था कभी कि मिनिस्ट्रियल का एग्ज़ाम नहीं होगा, मैंने ऐसा कभी नहीं बोला है कि मिनिस्ट्रियल का एग्ज़ाम नहीं होगा। अभी भी कुछ लोग परेशान हैं कि मिनिस्ट्रियल का एडमिट कार्ड आ गया। अरे फ्रेंड्स, अभी एडमिट कार्ड नहीं आया है, अभी आज शाम पाँच बजे आपका एग्ज़ाम सिटी जो है वो दिखाने के लिए आया है, एक लिंक आया है जहां सब चेक कर सकते हैं एग्ज़ाम सिटी क्या है, एग्ज़ाम डेट क्या है। वैसे एग्ज़ाम डेट इसमें आसानी से पहले ही पता चल गया था जो नोटिस आया था कल, क्योंकि उसमें कैटेगरी वाइज आपका डेट और शिफ्ट दिया हुआ था और सारे कैटेगरी में अलग अलग पोस्ट हैं, तो वहीं से आपका एग्जाम डेट पता चल गया था। बस आपका क्या नहीं पता चला था सिटी कौन सा है, जो आज पता चल गया है। वो एडमिट कार्ड नहीं है, एडमिट कार्ड आपका जो एग्जाम डेट मिला है उसके चार दिन पहले आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अब हम इस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम आज के सबूत पर बात करते हैं जिसका काफ़ी देर से लोग इंतजार कर रहे हैं और अब तक कितना लोग गाली दे चुके हैं। ठीक है, तो आप भेड़ चाल न बने और बड़े यूट्यूबर्स के पीछे ना भागें, आप अपना दिमाग लगाएं, चाहे कोई बड़ा यूट्यूबर कोई छोटा यूट्यूबर हो। ठीक है, वो आपकी थिंकिंग के ऊपर डिपेंड करता है, कोई भी इंसान बड़ा छोटा नहीं होता है, ना ही कोई काम बड़ा छोटा होता है। ठीक है, तो हम सबूत की बात करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स जैसा कि आपको मालूम होगा, मैं पहली बात बता दूं कि मैं शुरू से कह रहा हूं कि जब तक ऑफिशियल नोटिस ना आए साइट पे तब तक आप किसी पे विश्वास ना करें। और मैं शुरू से कह रहा हूं कि पिछली भी जो भर्ती दो हज़ार अठारह में हुई थी तो लगभग चालीस पैंतालीस दिन पहले नोटिस दे दिया गया था कि इस इस दिन एग्ज़ाम है, बताया गया था। इससे पहले भी जो भी एग्ज़ाम्स हुए बताए गए हैं। ठीक है, तो अभी इस बार क्या है, अभी एनटीपीसी से रिलेटेड ऐसा कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है। महज यूट्यूबर्स ने अफवाह फैला दिया कि ये दिन ये दिन है। पहले लोग हल्ला किए पंद्रह दिसंबर से होगा, अब लोग हल्ला करें अट्ठाईस दिसंबर से होगा। तो इस रिलेटेड मैं कुछ सबूत दिखाने वाला हूँ कि अट्ठाईस दिसंबर से भी एग्जाम नहीं होने वाला है। जी हाँ फ्रेंड्स, अट्ठाईस दिसंबर से एग्जाम नहीं होने वाला है। अब कब होगा ये आप लोग बार बार पूछ रहे हैं कि अगर अट्ठाईस दिसंबर नहीं होगा तो कब होगा। तो फ्रेंड्स मैं एग्जैक्ट डेट नहीं बता पाऊँगा, क्योंकि मुझे फेक न्यूज़ नहीं फैलाना है, ना ही मुझे कोई कोर्स बेचना है कि मैं अपने मन से कोई डेट बता दूँ हाँ बीस जनवरी से एग्जाम होगा, बाईस जनवरी से एग्जाम हो गया, बाईस मार्च से होगा, तो मैं अभी नहीं बता पाऊँगा एग्जैक्ट डेट जब तक कुछ इन्फॉर्मेशन इस रिलेटेड मिलेगा नहीं। जब तक इस रिलेटेड इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा तब तक मैं कुछ नहीं बोल पाऊँगा। बस ये कहूँगा कि अट्ठाईस दिसंबर से एग्जाम नहीं होगा, मैं अपने ज़बान पर एकदम फिक्स हूँ। ठीक है, जो मैं लगातार बोल रहा हूँ। अब बात करते हैं प्रूफ, हम देख लेते हैं क्या है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पुराना नोटिस है, लेकिन इसी में सब कुछ छिपा हुआ है कि मैं कहाँ से बार बार बोल रहा हूँ, जो मैं भी पहले नहीं देख पाया था। ठीक है, ये क्या लिखा है, notice on application status, centralise employment notice C E N number zero one two thousand nineteen.
Non technical popular categories NTPC graduate and under graduate, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा हुआ, vide C N number zero one two thousand nineteen issued on twenty eight February two thousand nineteen, applications were invited for various post of non technical popular categories NTPC graduate and under graduate, ठीक है। The scrutiny of applications has been completed and candidates can view the status of their applications under provisionally eligible and rejected along with reasons for rejection. Status of application can be viewed through the link provided on the websites of respective RRBs. तो ये सब आए थे, आप लोग चेक भी किए थे, मतलब लिंक वगैरह आया था, आप लोग चेक किए थे, कुछ लोग का रिजेक्ट हुआ है, कुछ लोग का एक्सेप्ट हुआ है, ठीक है। तो अभी क्या है, अभी रिजेक्ट वाले परेशान है, उन्हें मॉडिफिकेशन लिंक नहीं मिला है, तो ये तो एक रीज़न भी पड़ा हुआ है, मैं इसकी बात अभी नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। SMS and email will be sent to the candidates registered mobile number and email ID provided in his her application whose application is rejected, यानी उनको एसएमएस वगैरह किया गया, ईमेल वगैरह किया गया, आपका रिजेक्ट किया गया, क्यों किया गया है, ठीक है। आगे क्या है, status of application can be viewed by entering the application registration number and date of birth. ये सब छोटी डिटेल क्या करना है, इक्कीस सितंबर तीस सितंबर तक हुआ था, ठीक है। अभी क्या लिखा हुआ है, While every care has been taken in preparing the list of provisionally eligible candidates, RRB reserve the right to rectify any inadvertent error or typographical or printing mistakes. अभी कोई मतलब खास मैटर नहीं है, लेकिन जो ब्लैक में लिखा देखते क्या लिखा है, RRB regrets inability to entertain any correspondence from ineligible candidates. Ineligible candidates भी के साथ मैं कुछ वो नहीं कर सकता हूँ, जो है सो है उनका, ठीक है। अब आगे क्या लिखा हुआ है, Candidates of all the eligible candidates is purely provisional and is liable to be cancelled at any stage of the recruitment process और thereafter। मतलब तो होता है प्रोविजनल होता है जब तक आपकी ज्वाइनिंग हो ना जाए, दो साल आपका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो तब तक होता है, ठीक है। यहाँ पे आप छोड़ दीजिए। अब इंपॉर्टेंट में क्या लिखा हुआ है, Beware of touts who try to misguide candidates with fake promises of appointment for jobs on illegal consideration. RRB selections are based on computer based test CBT and recruitment is based only on the merit of the candidates. ठीक है, इसे भूल जाइए। अब आप देखिए लास्ट लाइन जिसे मैं दिखाना चाहता हूँ और फिर मैं किसी और नोटिस से इसको कंपेयर करूँगा, फिर आपको समझ में आएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। Candidates are advised to refer only to the official websites of RRBs for latest updates on the recruitment process. Please do not be misled by unauthenticated sources. तो यहाँ साफ-साफ लिख रहा है कि आपको केवल आरआरबी की वेबसाइट पे ही विश्वास करना, बाकी किसी पे विश्वास नहीं करना है। आप किसी यूट्यूब चैनल पे कुछ लोग बोल दे रहे हैं, रेलवे के यूट्यूब चैनल पे कुछ बोल दिया जा रहा है, कॉन्फ्रेंस बोल दिया जा रहा है, इन सब बात का कोई प्रूफ नहीं होता है। आप कोर्ट जाएंगे कि इन्होंने ये बोला तो कोई नहीं मानेगा, क्योंकि इन्होंने साफ साफ बोल रखा है कि जो भी होगा आरआरबी की वेबसाइट पे होगा, जो भी अपडेट होगा हम आरआरबी के वेबसाइट पे ही देंगे, अदर कहीं नहीं देंगे। ये कब का नोटिस आया था फ्रेंड्स, सोलह सितंबर का था, चेयरपर्सन रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड्स, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ लिखा हुआ है। अब एक और नोटिस हम दिखाएंगे आपको, इसमें कहीं मेंशन नहीं है कि आपका एग्जाम पंद्रह दिसंबर से होगा या फिर अट्ठाईस दिसंबर से होगा, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ साफ साफ आपको दिख रहा है, ठीक। अब आपको हम सेकंड नोटिस एक दिखाते हैं।
ये है आपका C N zero three two thousand nineteen recruitment for various post of ministerial and isolated categories. ठीक है, ये मिनिस्ट्रियल की बात कर रहा हूँ जो एग्जाम होने जा रहा है, जिसके लिए मैंने कभी मना नहीं किया कि एग्जाम नहीं होगा। मैं हमेशा कहूँ ये एग्जाम अपने टाइम पे होगा, क्योंकि इसका भी रीज़न है जो इसी में छिपा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, The applications were invited from eligible candidates for various posts of thirty categories notified in C N zero three two thousand nineteen. The scrutiny of applications was completed and application status link was provided for candidates from fifteenth October ten hours to twentieth October twenty-three hours fifty-nine minutes to view status of their applications. अब नेक्स्ट लाइन देखिए क्या लिखा हुआ है, next point, point number three, the single stage C B T as per details provided in C N zero three two thousand nineteen duly observing COVID nineteen guidelines will be held tentatively between fifteenth December and twenty-three December. यानी यहाँ बता दिया गया है कि आपका एग्ज़ाम पंद्रह दिसंबर से तेईस दिसंबर के बीच कराया जाएगा। ठीक है, यही बात, और ये बात एनटीपीसी में नहीं बताई गई ऑफिशियली। ये सब क्या है, ऑफिशियल साइट में जो मैं नोटिस लिया हूँ। ठीक है, दोनों नोटिस मेरा ऑफिशियल साइट से लिया गया, ना ही किसी यूट्यूब चैनल से लिया गया, ना ही किसी कॉन्फ्रेंस से लिया गया है। ठीक है, इसमें साफ साफ लिखा है कि ये एग्जाम पंद्रह दिसंबर से तेईस दिसंबर के बीच होगा। इसका डेट देख लीजिए फ्रेंड्स, कब का ये नोटिस है, ये तीस अक्टूबर का है, यानी लगभग पैंतालीस दिन पहले बताया गया है। जैसा कि मैं बार बार कह रहा हूँ, रेलवे बार बार बताता है, चालीस पैंतालीस दिन पहले आपको ज़रूर बताता है कि आपका एग्ज़ाम कब होगा या नहीं होगा। ठीक है, तो जो अट्ठाईस दिसंबर वाली न्यूज़ है ये केवल कॉन्फ्रेंस में आई है, कहीं भी ऑफिशियल साइट पे नहीं आई है, ना ही पीआईबी पे आई। पीआईबी को भी बहुत अच्छा माना जाता है, ठीक है, वो विश्वास पात्र होता है, रिलायबल सोर्स होता है, क्योंकि उसका नाम ही होता है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, यानी कि वहाँ सब जगह से मतलब न्यूज़ कलेक्ट करके मतलब जो सही होता है उसी को वहाँ दिखाया जाता है, रखा जाता है। तो अब यहाँ बताइए, इसका ऑलरेडी बता दिया गया। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि दस दिन पहले नोटिस आता है। भाई ये कहाँ लिखा दस दिन पहले नोटिस आता है? अगर दस दिन पहले नोटिस आता है मिनिस्टर कितना पहले क्यों बताया, फिर पैंतालीस दिन पहले क्यों बताया है, बाकी एग्जाम्स को पैंतालीस दिन पहले क्यों बताया है? केवल एनटीपीसी महान एक ऐसा एग्जाम है जिसको दस दिन पहले बताया जाएगा, इसमें ऐसा क्या रखा हुआ है कि इसको पैंतालीस दिन पहले नहीं बताया जाएगा? आप बताइए खुद। मैं शुरू से चिल्ला रहा चिल्ला रहा हूँ कि जितने एग्ज़ाम होते हैं उनके ऑफिशियल नोटिस आते हैं पहले, उसके बाद एग्ज़ाम शेड्यूल वगैरह आए चाहे ना वो अलग केस है, बट चालीस पैंतालीस दिन पहले आपको ज़रूर बताए जाएंगे ऑफिशियली कि आपका एग्ज़ाम होने जा रहा है। जैसा कि RRB ministerial and isolated categories में बताया गया आपको थर्टी अक्टूबर को ही, लेकिन RRB NTPC में जो सिक्सटीन सितंबर को आपको नोटिस है उसमें कहीं नहीं डेट मेंशन किया गया आपका एग्ज़ाम होने वाला है। ठीक है, अभी कुछ लोग टेंडर को भी लेकर के अफवाह फैला रहे हैं कि इस कंपनी को टेंडर मिला, उस कंपनी को टेंडर मिला है, मिनिस्टर का टेंडर इसको मिला है, एनटीपीसी का टेंडर इसको मिला, ग्रुप डी टेंडर इसको मिला है। तो इस पर मैं कल वीडियो बनाऊंगा फ्रेंड्स, टेंडर को लेकर जो अफवाह फैला जा रहा है उस पर मैं बताऊंगा। फ्रेंड्स आप बड़े छोटे के पीछे ना भागिए, आप अपना दिमाग लगाइए कि कौन सच बोल रहा है कौन झूठ बोल रहा है। आप खुद लॉजिकली सोच लीजिए, क्या अचानक पॉसिबल है एग्जाम कराना? क्या कॉन्फ्रेंस ये पहली बार हुआ जिसके पीछे आप लोग पड़े हुए हैं? ये एक ऐसे कॉन्फ्रेंस तीन या चार बार हो चुके हैं जब डेट दिए गए हैं। ऐसे कॉन्फ्रेंस आप छोड़िए, जब नोटिफिकेशन नहीं आए थे उससे पहले भी कई बार हुए थे कि हम वैकेंसी निकालने वाले हैं और फिर छः महीने वैकेंसी कंप्लीट करा देंगे। छः महीने के दो साल बीत गए, अभी तक रिटन एग्जाम तक नहीं करा पाए, तो कंप्लीट कराने की आप बात कर रहे हैं। तो सोचिए कॉन्फ्रेंस की क्या वैल्यू है। तो कॉन्फ्रेंस का मतलब कुछ नहीं होता है, गवर्नमेंट खुद जानती है कि वो महज एक अफवाह होता है।
पब्लिक को मूर्ख बनाया जाता है, बाकी कुछ नहीं होता है। जो भी होगा आपके ऑफिशियल साइट पे होगा, जो आपके आरआरबीज़ हैं उनके साइट पे होगा, बाकी कहीं नहीं मिलेगा आपको एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो आप किसी पे ऐसे विश्वास ना करें, इसलिए मैं श्योर हूँ कि 28 दिसंबर से एग्ज़ाम नहीं होगा। कब होगा ये मैं नहीं बता सकता अभी, क्योंकि इस रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन अभी मेरे पास नहीं है, मैं फेक न्यूज़ नहीं फैला सकता हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपसे बस यही कहना था, यही दिखाना था प्रूफ कि आप लोग परेशान ना हों। और जो लोग निगेटिव कमेंट कर रहे हैं उनसे भी मेरी अपील है कि फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो नहीं पसंद आ रहा, मेरा बात नहीं पसंद आ रहा, तो मेरा वीडियो क्यों क्लिक करते हो, क्यों देखते हो भाई? मैं तो आपको मजबूर कर नहीं रहा हूँ, कोई पैसा आपसे ले नहीं रहा हूँ, तो आप मत देखा करो ना। जिन्हें विश्वास है वही देखें, लेकिन किसी को गाली न दें। एक रूल होता है, मतलब आपके संस्कार होते हैं कुछ, आप खुद सोचिए, ऐसा कमेंट आपको नहीं करना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि एग्ज़ाम जो है अट्ठाईस दिसंबर से नहीं होगा। अब इससे बड़ा प्रूफ कोई आपके लिए नहीं होना चाहिए। मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, मैंने क्या क्या बातें बताया है कि पैंतालीस दिन पहले नोटिस देना इनको होता ही है। अभी तक जितने एग्जाम हुए सब में नोटिस दिए हैं। अगर एनटीपीसी में नोटिस नहीं देते तो बहुत गलत होगा, जो युवाओं के साथ धोखा होगा। और अभी तक इन्होंने मॉडिफिकेशन लिंक भी नहीं दिया है, आपको मालूम होगा, ठीक है। और टेंडर की बात मैं बोल ही रहा हूँ, कल बताऊंगा कि किस कंपनी को टेंडर मिला है, किस एग्जाम का टेंडर मिला है, अभी किसका पेंडिंग पड़ा है, सब मैं कल बताने वाला हूँ अभी फ्रेंड्स, ठीक है। तो अभी अफवाहों के पीछे आप ना पड़ें, अपने प्रिपरेशन में ध्यान दें। और मैं शुरू से बोल रहा हूँ फ्रेंड्स कि आप प्रिपरेशन अपना ना रोकें। कुछ लोग कह रहे हैं कि डेट इसलिए बोला नहीं होगा एग्जाम अभी कि प्रिपरेशन लड़के ना कर पाए, इसका सिलेक्शन है। भाई मैं कितने बार सिलेक्शन लूँगा, मैं जहाँ हूँ ऑलरेडी हूँ जहाँ पे, ठीक है। मुझे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और ना ही आपको मेरे पीछे परेशान होने की ज़रूरत है, ठीक है। मेरे साथ ऐसा नहीं मैं जिसका वीडियो बना रहा हूँ उसका एग्जाम मैं दे रहा हूँ या फिर उसमें नौकरी लेने जा रहा हूँ। हाँ, एग्जाम मैं देता भी हूँ, ऐसा नहीं है, चेक करने के लिए ताकि मैं आपको रिव्यू दे सकूँ कि इस एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। लेकिन मुझे नौकरी से कोई मतलब नहीं है क्योंकि मैं ऑलरेडी जहाँ पे हूँ सही हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं आपसे यही कहूँगा कि ऐसे परेशान ना हो और अभी अट्ठाईस दिसंबर से एग्ज़ाम नहीं होने वाला है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, बाकी मैं कल बताऊँगा टेंडर के बारे में। तो थैंक यू फ्रेंड्स।